तो हेलो और वेलकम अगें दोस्तों टाइगर 3 का टीजर आचुका है और दिल से बोलू तो चबरतस टीजर आया है मुझे बहुत पसंद आया है और वाकई में दमदार है लेकिन इस वीडियो में हम करेंगे टीजर को थोड़ा एक्स्प्लेइन थोड़ा अजम्सन सेट करेंगे प्रेडिक्संस लगाएंगे थेओरी लगाएंगे कि कहानी क्या होने वाली क्या नहीं होने वाली है लेकिन जो भी यहां बोला जाएक आप वो बिलकुल सच नहीं होगा बस एक थेओरी बेस पर यह बाते होईंगी तो इसे आप बिल्कुल सच मत मानना तो सुरुवात करते हैं बसे टीजर देखकर बच्चा-बच्चा समझ जाएगा कि मूवी की एक्चुल कहानी क्या होने वाली है मूवी स्टार्टिंग से किस पार्ट में घूमने वाली है जो ये टीजर का नाम है कि टाइगर का मैसेज वागई में ये मैसेज सिर्फ मूवी के अंदर ही नहीं दिया गया है एक्चुली ये हमारे लिए भी था कि मूवी में आखिर होने क्या वाला है या तो बीस साल के सच्चे देश भक्ती के बाद अपना हीरो टाइगर उर्फ अभिनास सिंगरा थोड को ट्रेटर का टैग दे दिया गया है मलब देश द्रोही गद्दार बोल दिया गया है एक लाइन में कहूं तो सलमान उर्फ टाइगर भाई तो सारी तरफ से आते इट मिंस ये कि ISI का दुस्मन भी कौन है अपना टैगर भाई क्योंकि उनकी चटक सुंदरी जोया के साथ जो रिवर्स लब जिहाद किया था वो कौन है अपना टैगर भाई है तो इसे पकड़ेगी कौन आयसाई जिसका एक मंजर वो लास्ट के 24 सेकेंड का जो एक्सन स्युक्वेंस में दिख रहा है जिसमें वो ट्रक भर के जो आर्मन एंड हतियार से लेस इस्पेसल फोर्स आ रही है पकड़ने के लिए किसको टैगर को जो ट्रक एंड फोर्स की वर्दी को देखकर लग रहा है उनकी युनिफॉर्म्स को देखकर लग रहा है कि वो पाकिस्तानी फोर्स के ही स्पेसल फोर्स है इसके साथ टीजर बहुत बहुत बहतरीन तरीके से डिजाइन करा गया है जिसमें बहुत कुछ देखा जाये तो एक बार के लिए रिवील कर दिया गया है लेकिन जादा कुछ दिखाया भी नहीं गया है विटमीन सिये की साप भी मर जाये लाठी भी ना टूटे मैं बताओं यहाँ सीन क्या गर दिया है सीन यह हो चुका है हमें सीधा सीधा लग रहा है कि टाइगर की लड़ाई अब रॉय एजिंसी से होगी कॉर्मेंट से होगी और बस इसी गुत्थम गुत्था में मूवी निकल जाएगी लेकिन ऐसा कुछ नहीं हाँ यह चीज बिलकुल ठीक है कि लड़ाई होगी अपना हक के लिए टाइगर किसी भी हद तक जाएगा ही जाएगा लेकिन यहां इमरान हास्मी को अभी दिखाया नहीं गया है और उसका लुक वैसे ही बहुत जबर्दस लग रहा है तो विलेन के रूप में यह बंदा फाड़ने वाला है एक बार के लिए देखो इतना कुछ अभी समझ में नहीं आ रहा है टीजर से क्योंकि मैं उम्मीद में था कि एक छोटा सा लुक ही आ जाना था अगर आ जाता तो यहां से बहुत कुछ पता लग सकता था बहुत कुछ डिकोड हो सकता था, एक्स्प्लेन हो सकता था बट उनका कुछ भी नहीं दिया गया है तो makers न यहाँ पर full safe खेल लें आज सिर्फ Tiger को सलमान भाई को ही focus करके ही दिखाए गया है उनके dialogue delivery से लेके उनके बोलने से लेके उनके सारे action sequence में भी हमें सिर्फ Tiger ही देखने को मिला है तो यहाँ से movie का न सिर्फ एक पार्ट पता लगा है और बाकी पार्ट में क्या होने वाला है यह बस adjustments and theories है तो उसी पर बात कर रहे हैं लेकिन जो यह special force जा रही है main leader मैं कहों सकता हूँ या पर यहाँ पर एक निकल रहा है कि इमरान हासमी हो सकता है या फिर कोई और terrorist भी हो सकती है तो यह बंदा अलग पिलाई करेगा definitely tiger की दूसरी तरफ रौ जो है हाथ धोकर पीछे पड़ी रहेगी किसके tiger के तीसरी तरफ ISI इसका पीछा बिलकुल नहीं छोड़ेगी वो भी जब पंगे में लगी रहेगी चाओ था भाई अब tiger अपना बाप बन चुका है तो एक पिता की responsibility होती है हर दम अपने बच्चे को protect करने की तो अब यहां से न दो कहानी निकलती है जब पठान को मदद चाहिए थी तब tiger आया था उसकी मदद के लिए जो पठान के cameo में हम देख चुके है movie में साल की सुरुआत में उसकी help करने के लिए आता है वो जो cameo का part था तो इतनी बड़ी जंग में इसे अपने बच्चे को पूरा ख्याल भी रखना है कि इसको tiger को तो मेरा एक prediction यह निकल लाए है मेरी एक theory यह निकल लिए कि पठान का जो cameo होगा वो maybe tiger को बच्चे को safely protect करने का होगा और उसे कहीं ना कहीं safe जगें में ले जाने का होगा और tiger उससे कहेगा कि तो भई इसका ख्याल लखना जब तक कि मैं अपनी जंग सुलजा के आता हूँ एक तो यह angle हो सकता है और angle दूसरा यह भी हो सकता है हाँ second angle पर भी आएंगे लेकिन अगर ऐसा हुआ अगर ऐसा हो गया तो यहां से tiger versus पठान का एक clue निकल लाए है एक link generate हो रहा है actual fight का reason कि tiger को पकड़ने के लिए पठान से side स side बच्चा रौवाले चीन ले या कोई भी एक theory एक scene sequence generate हो जाएगा जो हम बहुत सी spy universe movie हमें देख चुके है बहुत सी ऐसी Hollywood की movie भी है और भी है simple कुछ न कुछ कहानी निकल जाएगी जिससे की raw वाले उस बच्चे को tiger के बच्चे को पठान से चीन सकते है और इसकी खबर agency को पता लग जाएगी पहले से ही ये भी हम बहुत बार देख चुके है normal सा है spy universe में ऐसी कहानिया चलती रहती है और पठान को head trust issue का चकर ये चीज हम पठान में देख चुके हैं तो जाने अन जाने में पठान के हाथ से tiger का बच्चा निकल जाएगा और rocket cup jay में आ जाएगा तो यहां से tiger versus पठान हो सकती है ये link solid link है यहां से ये generate हो सकती है यहां से fight generate हो सकती है देखो तुम यहां से ये मत कहने लग जाना कि यार ये तो तुम tiger versus पठान की कहानी बता रहे हो बट बावा ये इस movie में हो सकता है क्योंकि easily इन्होंने उपर उपर से बता दिया है कि tiger को इस movie में मैं traitor नहीं हूँ, गतार नहीं हूँ ये proof तो करना ही है लेकिन इसके अंदर क्या-क्या चलने वाला है इसी के साथ बहुत कुछ चलने वाला है cameo आएगा, कहानी अलग चलेंगी raw की कहानी अलग चलेगी ISI की कहानी अलग चलेगी उदर इमरान हासमी अलग लेवल पर पिलाई करेगा तो ये सारा story sequence हमें देखने को मिल सकता है movie में तो उसी की चीज के वारे में बात हो रही है और मैं आपको बता दूँ तो this is all the prediction ये सारा कुछ adjustments है ऐसा ही मिलेगा, बिल्कुल मत सोचना की ऐसा ही मिलने वाला है बट ऐसा हो सकता है, एक बार के लिए ये possibility है, probability है ये prediction मैं आपको बता रहा हूँ दूसरा angle ये हो सकता है पठान help करने तो आएगा ही आएगा टाइगर की, ये तो definitely बिल्कुल है लेकिन उससे कुछ ऐसी गलती हो जाएगी जिससे टाइगर वर्सिस पठान का link generate हो जाएगा तो यहां से हमें link generate दिखेगा ही दिखेगा अगली movie के लिए टाइगर वर्सिस पठान और साथ में ये भी सुनने में आ रहा है rumors है या कुछ भी कहो कि कभीर सिंग की entry यहां पर होने बाली है war movie से कभीर सिंग हमें यहां देखने को मिल सकते हैं तो इनका भी एक solid cameo set होने बाला है हमारे रितिक बाबा का तो ये जब सारे लोग एक साथ आएंगे उस पे एक अलग movie आनी है वो चीज़ अलग है वो दो तीन साल के बाद ही आनी है लेकिन अभी बात करते हैं tiger 3 की बागी teaser में एक बार मैं फिर कहूँगा awesome है teaser को teaser की तरह ही दिखाए गया है बस जो main मुद्दे की बात थी वो ही बता दी गई है बागी जब तक के लिए trailer का wait करते हैं जब trailer आएगा तब और भी कुछ खुलासा होगा और भी कुछ चीज़ें पता चलेंगी और देखते हैं मेरा ये prediction मेरी ये theory कितनी सच होती है कितनी नहीं लेकिन मैं बताओं तो मैं चाहूंगा कहाणी ऐसी ना निकले वरना मजा नी आएगा मैं चाहता हूँ कि मैं यहां पर गलत प्रूप हो जाओं और कहाणी जबरडस निकले unexpected निकले जो किसी ने सोची भी ना होगी जो भी हो unexpected हो जो मैं क्या किसी भी यूट्यूबर से डिकोड ना हो पाए ऐसी जबर्दस्त कहानी निकले और कहानी में अगर हमें दम देखने को मिले गया ना तो इस मूबी को हजार क्रोन टच करने से किसे का बात नी रोख पाएगा डेफिनेटली तो आप लोगों को क्या राय है आप लोगों का क्या कहना है आपके हिसाब से कहानी कैसी हो सकती है और टाइगर वर्षिस पठान का लिंक कैसे जनरेट हो सकता है यहाँ पर क्या जोया फैक्टर हो सकता है क्या टाइगर का बेटा वाला फैक्टर यह हो सकता है जो भी आपकी राए है नीचे comment box पर जरूर बता के जाना जरू से रगर के जाना दूसरा क्या tiger 3 1000 करोन का business कर पाएगी या नि कर पाएगी तो करोन जा पाएगी या 1500 करोन कुछ लोग का 500 करोन भी कहना कुछ तो हवावा में 2000 करोन भी बोल दे रहे हैं तो जो भी आपकी राए है नीचे comment box पर जरूर बता के जाना बाकी movie रूभी और box office से जुड़ी सभी अपडेट्स के लिए और बॉलिवड और वर्वेज साथ फिल्मों के अपडेट्स के लिए मार साथ है इसी जुर रहना और अगर चैनल पे नहीं हो तो subscribe जरू करना दूसरा अंगोटे वाला